नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube चैनल में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Post office bharti के बारे में। तो दोस्तों जो भी इंटरेस्टेड और यहाँ पे एलिजिबल कैंडिडेट है vacancy के लिए आवेदन कर सकते हैं। आपके काफ़ी अच्छे पदों पे vacancy निकल चुकी है। Postal assistant, sorting assistant, post master और यहाँ पे एमटीएस के पदों के लिए आपकी vacancy निकल चुकी है। ऑल इंडिया लेवल के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, जिसमें मेल और फीमेल दोनों की ही आपकी पोस्टें रहने वाली है। दोस्तों vacancy के लिए कैसे आवेदन करना पड़ेगा, इसके लिए एज लिमिट का क्राइटेरिया, एजुकेशन क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया पूरा डिटेल में हम आपको बताने वाले हैं। तो आप पूरा वीडियो शुरू से लेकर के एंड तक जरूर देखिएगा। अब दोस्तों बिना किसी देरी के करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों अब यहाँ पे vacancy के बारे में पूरी अपडेट आपको बता देते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट जो रहेगी Post office की www.appost.in रहेगी। इसी पे ही आपको सारे स्टेट्स के नोटिफिकेशन मिलेंगे, इसी पे ही आपको vacancy की सारी अपडेट आपको मिलने वाली है और इसी पे ही आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन होने वाला है। दोस्तों vacancy जो आपकी रहेगी पोस्ट मास्टर के यहाँ पे यूआर कैटेगरी में बारह सौ चवालीस, ओबीसी में एक हज़ार सत्तर, ईडब्ल्यूएस में तीन सौ ग्यारह और एससी के अंदर पाँच सौ नौ, एसटी के अंदर तीन सौ सत्ताईस और एक्स सर्विसमैन के यहाँ पे तैंतालीस पोस्ट आपकी रहेगी। ऐसे ही दोस्तों यहाँ पे शॉर्टिंग असिस्टेंट और डाक सेवक के पदों पे भी आपकी vacancy निकली, जिसमें category wise total number of post आप देख सकते हैं। ऑल इंडिया लेवल की अगर हम बात करें तो 8,850 पदों पे आपकी यहाँ पे vacancy निकल चुकी है इंडियन Post office के अंदर। एप्लीकेशन का प्रोसेस क्या रहेगा, एज लिमिट का क्राइटेरिया, बाकी सारी डिटेल आपको हम देने वाले हैं। सबसे पहले एज लिमिट देख लेते हैं दोस्तों। यहाँ पे मिनिमम एज 18 साल और मैक्सिमम 40 साल का यहाँ पे क्राइटेरिया रखा गया है। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है 18 से 40 के बीच में आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा भी दोस्तों आपको यहाँ पे एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। आगे हम बात करेंगे एप्लीकेशन फीस की। तो दोस्तों यहाँ पे इंटरेस्टेड कैंडिडेट जो भी रहेंगे उनके आपको बता दूं कि यहाँ पे यूआर, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए सौ रुपये रहेगी। वहीं एससी, एसटी और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए कोई भी चार्जेस नहीं रहेंगे। पेमेंट मोड आपका ऑनलाइन रहने वाला, debit card, credit card, net banking, किसी के भी थ्रू आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। दोस्तों vacancy के लिए आपको आवेदन कैसे करना पड़ेगा, इसके लिए आपको बता दूं कि ऑफिशियल वेबसाइट रहेगी www.appost.in। वहां पे जाके आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है और उसको पूरा अच्छे से रीड करना। अगर आप यहाँ पे एलिजिबल होते हैं तो आपको यहाँ पे दो पार्ट्स के अंदर यहाँ पे आवेदन करना पड़ेगा। सबसे पहले होगा बेसिक रजिस्ट्रेशन, उसके बाद में आपका डिटेल रजिस्ट्रेशन होने वाला है। बेसिक आवेदन में दोस्तों आपको बता दूं कि अपना नाम, फादर्स नेम, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपको डालनी पड़ेगी। उसके बाद में आपको यहाँ पे एसएमएस के थ्रू यूजर आईडी और पासवर्ड आएगा। वापस से आपको यहाँ पे लॉगिन करना पड़ेगा ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके। फिर सारी डिटेल आपको जैसे कि education qualification, date of birth, category, work experience सारा आपको यहाँ पे डिटेल में अपलोड करना पड़ेगा। ऑफिशियल वेबसाइट मैंने बता दी www.appost.in। अगर डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से अपलोड करने पड़ेंगे इसके लिए आपको बता दूं कि passport size photograph, signature, date of birth certificate और कैटेगरी सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना पड़ेगा। ये आपका प्रोसेस रहेगा दोस्तों ऑनलाइन आवेदन करने का। आवेदन जरूर कीजिएगा। ऑफिशियल vacancy निकल चुकी है आपकी Post office डिपार्टमेंट के अंदर ऑल इंडिया लेवल की, आवेदन जरूर कीजिएगा। अब मिलेंगे आप नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।